दोस्तों, आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी जूसी आगरे की खास मिठाई पेठा। इस पेठे की मिठाई की खास बात यह है कि इसको व्रत में भी खा सकते हैं और बिना फ्रिज भी इसको लंबे टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। घर में ही आप बाज़ार से भी ज़्यादा टेस्टी रसीली पेठे की मिठाई बना सकते हैं इस आसान से तरीके से। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Rao Manju Kitchen में। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। पेठे की मिठाई बनाने के लिए लेंगे सफ़ेद पेठा। इसको अलग-अलग नामों से जाना जाता है, जैसे कुमड़ा, सफ़ेद पेठा, ऐश गोर्ड, विंटर मेलन, और ये सफ़ेद रंग का ही होता है। ये सब्जी बनाने वाला पेठा नहीं है, सफ़ेद पेठा ही लेना है मिठाई बनाने के लिए। मिठाई बनाने के लिए जब पेठा खरीदेंगे तो ये ध्यान रखना चाहिए कि पेठा बड़े साइज़ का हो तो ज़्यादा अच्छा है, और जो इसका अंदर का पल्प है ये मोटा होना चाहिए। पेठे का जितना मोटा पल्प होगा पेठे की मिठाई उतनी ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। मैंने भी ये बड़े साइज़ का पेठा लिया है, तो इसको अब मैं काट लूँगी। काटने से पहले मैंने इसको दो से तीन बार साफ पानी से अच्छे से धोया, रगड़ रगड़ कर। मैंने ये बहुत बड़े साइज़ का पेठा लिया है, तो आधे पेठे को साइड में रख देंगे और ये पेठा ढाई किलो के करीब बचा है, तो अब इसको काट लेंगे। इसके बीजों को अलग कर देंगे। बीजों को अच्छे से निकाल देना है, इसमें एक भी बीज नहीं होना चाहिए। ये देखिए, जो मैंने पेठा लिया है इसका पल्प भी बहुत मोटा है, पल्प ऐसा ही मोटा होना चाहिए। इसके छिलके को भी निकाल देंगे। ऐसे ही सारे पेठे के बीज और छिलके निकाल लेंगे। ये पेठा मैंने ढाई किलो का लिया है, लेकिन इसके बीज और छिलका निकालने के बाद इसका वज़न मैं दोबारा से आपको दिखाऊंगी, क्योंकि पेठे के वज़न के हिसाब से ही हम इसमें चीनी डालेंगे। इसलिए वीडियो को पूरा देख कर ही आप ये पेठे की मिठाई बनाना, ताकि आपकी पेठे की मिठाई भी पहली बार में ही बिल्कुल परफेक्ट बने। ये देखिए, मैंने पेठे के बीज और छिलका अच्छे से निकाल दिया। पेठे को काटने से पहले भी मैंने इसको अच्छे से धोया है, लेकिन इसको फिर से एक बार पानी से अच्छे से धो लेंगे। ये देखिए, पेठे को छीलने के बाद इसको अच्छे से धो लिया। अब मैं आपको दिखाती हूँ छिलका और बीज निकालने के बाद इसका वज़न कितना है। ये देखिए, ये पंद्रह सौ नब्बे ग्राम है, यानी कि डेढ़ किलो से थोड़ा सा ज़्यादा है। अब एक फोर्क लेंगे और इसे पेठे में इस तरह से प्रिक करेंगे, यानी कि फोर्क से पेठे में छेद करेंगे। पेठे के चारों तरफ से फोर्क से प्रिक करना ज़रूरी है, लेकिन ये काम बहुत ही सावधानी से करना है, क्योंकि इस फोर्क से हाथ में चोट भी लग सकती है। सफ़ेद पेठा हमारी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि इसमें फाइबर काफ़ी मात्रा में होता है, तो ये पेट के लिए बहुत अच्छा है। इसका जूस सुबह सुबह खाली पेट पियेंगे तो ये वज़न कम करने में भी मदद करता है, और इसमें पोटेशियम भी काफ़ी मात्रा में होता है, तो ये ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करने में मदद करता है। पेठे का जूस स्किन के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है।
ये देखिए, हमने सारे पेठे में फोक से छेद कर लिए। पेठे में चाकू से या फोक से छेद करना बहुत ज़रूरी है, तभी ये पेठे की मिठाई अंदर से ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट और रसीली बनेगी। अब इसको काट लेंगे। पेठे के आप छोटे या बड़े कैसे भी पीस काट सकते हैं, लेकिन हम इसके ज़्यादा छोटे पीस नहीं काटेंगे और ना ही बहुत ज़्यादा बड़े पीस रखेंगे, मीडियम पीस काटेंगे। यदि पेठे के ज़्यादा छोटे पीस काटेंगे तो जब ये पेठे की मिठाई बनकर तैयार होगी तो इनका साइज़ और भी ज़्यादा छोटा हो जाएगा, इसलिए पेठे के बहुत ज़्यादा छोटे पीस नहीं रखने हैं। ये देखिए, हमने सारे पेठे को काट लिया, तो अब इसको साइड में रख देंगे। और अब लेंगे एक बड़ा बर्तन, इसको पानी से आधा भर देंगे। अब लेंगे चूना, ये वही चूना है जिसको पान में लगाते हैं। अब इसमें से एक चम्मच चूना पानी में डाल देंगे। इसको पानी में अच्छे से मिला देंगे। चूना ज़्यादा महंगा नहीं मिलता है, चूने का छोटा पैकेट सिर्फ दो रुपये में मिल जाता है। चूना पानी में अच्छे से मिक्स हो गया, तो अब इसमें ये पेठा डाल देंगे जो हमने काट कर रखा है। पेठे को भी पानी में अच्छे से मिला देंगे। पेठा पानी में अच्छे से डूब जाना चाहिए। पेठे को चूने के पानी में डालेंगे तो पेठा अंदर से अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और इसका कलर भी बिल्कुल सफ़ेद हो जाएगा। आप इसको ढककर 10 से 12 घंटे के लिए रखना है। मैं पेठे को पूरी रात चूने के पानी में भिगो कर रखूँगी। 10 से 12 घंटे के करीब हो गए पेठे को चूने के पानी में डाल कर रखे हुए। तो आप इसको चेक कर लेते हैं। ये देखिए, पेठा सॉफ्ट भी हो गया और इसका रंग भी और भी ज़्यादा सफ़ेद हो गया है। तो अब इनको अच्छे से निचोड़ कर निकालेंगे ताकि इसमें से सारा चूना अच्छे से निकल जाए। दोस्तों, आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। और यदि आपने मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। इस चूने वाले पानी को साइड में रख देंगे। ये देखिए, हमने सारे पेठे को अच्छे से निचोड़ लिया, लेकिन इसकी अभी मिठाई बनाएंगे तो इसकी मिठाई टेस्टी नहीं बनेगी। तो मिठाई बनाने से पहले पेठे को चार से पाँच बार साफ पानी से अच्छे से धोएंगे। ये देखिए, पेठे को हमने पाँच बार साफ पानी से अच्छे से धो लिया। अब पेठा बिल्कुल साफ़ हो गया है और पतीले में पानी मैंने पहले से ही गर्म कर लिया। तो अब इसमें ये पेठा उठाकर डाल देंगे जो हमने अभी धो कर रखा है। पतीले में पानी इतना डालना है कि इसमें पेठा अच्छे से डूब जाए। अब इसको ढककर पकाएंगे। गैस की फ्लेम को हाई पर रखेंगे। गैस की फ्लेम को हाई पर रखकर पेठे को 15 मिनट के करीब हो गए पकाते हुए। ये देखिए, ये ट्रांसपेरेंट हो गए हैं। तो अब इनको थाली में निकाल लेंगे।
पतीले में आपको सही से ये पेठा दिख नहीं रहा होगा क्योंकि उसमें काफ़ी भाप थी। ये देखिए पेठा ऐसा दिखना चाहिए। चूने के पानी में से निकालने के बाद पेठे को उबालना भी ज़रूरी है, लेकिन पेठे को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ ट्रांसपेरेंट होने तक ही उबालना है। और अब कढ़ाई में डालेंगे एक किलो चीनी। हमने डेढ़ किलो पेठा लिया है तो एक किलो चीनी लेंगे। अब इसमें डालेंगे ढाई कप पानी। पानी को यदि मापेंगे तो ये 200 से 250 एमएल के करीब है। गैस की फ्लेम को हाई पर रखकर चीनी को पकाएंगे। काफ़ी लोग पेठे की मिठाई बनाने के लिए चीनी में पानी नहीं डालते हैं, डायरेक्ट उबला हुआ पेठा ही चीनी में डाल देते हैं, लेकिन चीनी में पानी नहीं डालेंगे तो चाशनी पेठे के अंदर तक नहीं जाएगी। चाशनी जितनी पतली होगी तो उतना ही ज़्यादा अच्छा है। जैसे रसगुल्ले बनाने के लिए चाशनी पतली बनाकर रसगुल्ले को पकाते हैं तभी चाशनी रसगुल्ले के अंदर तक जाती है, वैसे ही पेठे को भी पकाना है ताकि चाशनी पेठे के अंदर तक अच्छे से जाए। थोड़ी देर में ही चीनी अच्छे से पिघल गई तो अब इसमें साबुत इलायची को थोड़ा तोड़ कर डालेंगे। साबुत इलायची को थोड़ा तोड़कर इसमें डालेंगे तो इलायची का टेस्ट भी पेठे में अच्छे से आ जाएगा और पेठा जब अच्छे से पक जाएगा तो इलायची पेठे की मिठाई के ऊपर चिपकेगी भी नहीं। अब चाशनी में ये पेठा उठाकर डाल देंगे जो हमने उबाल कर रखा है। पेठे को चाशनी में अच्छे से मिला देंगे। गैस की फ्लेम को हाई पर रखेंगे। चाशनी जब पतली रहेगी तो इसको लगातार चम्मच से चलाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जब चाशनी थोड़ी गाढ़ी हो जाएगी तब इसको लगातार चम्मच से ज़रूर चलाना है। गैस को हाई फ्लेम पर रखकर पेठे को 30 से 35 मिनट के करीब हो गए पकाते हुए। आप चाशनी को चेक करेंगे। ये देखिए ये एक तार की चाशनी बन गई है और चाशनी पेठे के अंदर तक भी चली गई है। तो अब आप चाशनी वाला पेठा खाना चाहते हैं तो अब गैस को बंद कर सकते हैं। आगरा में जो पंछी पेठा या फिर जो अंगूरी पेठा होता है वो ऐसा ही होता है चाशनी वाला, लेकिन हम तो सूखा वाला पेठा बना रहे हैं जो एक से डेढ़ महीने तक भी ख़राब नहीं होगा। ये जो चाशनी वाला पंछी पेठा या अंगूरी पेठा होता है उसको आप बिना फ्रिज के रखेंगे तो बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा, लेकिन सूखा पेठा बिना फ्रिज में रखे भी एक से डेढ़ महीने तक ख़राब नहीं होगा। और यदि इसको फ्रिज में एयर टाइट कंटेनर में डाल कर रखेंगे तो ये तीन से चार महीने तक भी ख़राब नहीं होगा। ये देखिए चाशनी जब सूख जाएगी तो ये समझ लेना कि अब इसका सूखा पेठा आराम से बन जाएगा। और यदि आपको इस तरह से समझ में नहीं आ रहा है तो चाशनी को चेक करने का दूसरा तरीका भी है। आप थोड़ी सी चाशनी प्लेट में डालकर देख लेना। चाशनी प्लेट में डालते ही जम जाएगी तो इसका मतलब है कि अब इसका सूखा पेठा आराम से बन जाएगा। आप गैस को बंद कर देंगे और इसको फटाफट से एक थाली में निकाल लेंगे और इस थाली में से दूसरी थाली में निकाल लेंगे ताकि ये आपस में चिपके नहीं। कढ़ाई में से इसको निकालते ही जल्दी से अलग-अलग कर देना है क्योंकि थोड़ी सी हवा लगते ही ये सूख जाएगा। ये देखिए इसमें जो एक्स्ट्रा चाशनी थी वो सारी निकल गई।
और ये कढ़ाई भी ऐसी हो जाएगी, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। कढ़ाई में पानी डालकर 10-15 मिनट के लिए रख देंगे तो ये आराम से साफ़ हो जाएगी। ये पेठे की मिठाई अच्छे से सूख गई, इसको धूप में रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो पहले इसको पंखे की हवा में अच्छे से ठंडा करेंगे। 30 से 40 मिनट के करीब हमने इस पेठे की मिठाई को पंखे की हवा में रखा है। ये अच्छे से ठंडी हो गई तो अब इसको दूसरी थाली में डाल देंगे ताकि इसमें जो बची हुई एक्स्ट्रा सूखी चाशनी है वो भी अलग हो जाए। ये देखिए, ये एक्स्ट्रा चाशनी भी अपने आप ही पेठे की मिठाई से अलग हो गई। अब हमारी बाज़ार से भी ज़्यादा टेस्टी रसीली आगरा की फेमस पेठे की मिठाई तैयार है। एक बार आप इस तरीके से पेठे की मिठाई बनाकर ज़रूर देखना, ये वाकई में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। आपको ये पेठे की मिठाई बनाने का तरीका ज़रा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। वीडियो को लाइक और शेयर भी करना अपने दोस्तों में। मुझे अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।